Good morning all of you. Good morning my childrens. Myself Rajendra Sharma. देखिए बच्चों, आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है संख्या ज्ञान। ठीक है बेटा, संख्याओं का हम आज ज्ञान करेंगे, इसकी नॉलेज लेंगे हम आज। तो देखिए बच्चों, संख्यावाची शब्द क्या होते हैं, इन्हें कैसे लिखा जाता है, ये कौन कौन से कहाँ कहाँ कैसे कैसे प्रयोग में लाए जाते हैं, इनके बारे में हम यहाँ पढ़ पढ़ते हैं। देखिए, दस से अधिक संख्या संस्कृत में लिखने के लिए एक, दो, तीन आदि का संस्कृत शब्द दस, विंशति, त्रिंशत, चत्वारिंशत, पंचाशत आदि से पहले रख दिया जाता है। इसका सीधा सा मतलब है कि भाई जैसे एक से नौ तक की संख्या तो ऊपर होती है और फिर नीचे वाली संख्या दस, बीस, तीस, चालीस इस प्रकार से क्रम से चलती रहती है। तो जैसे हमको जैसे हमको छियालीस बनाना है तो पहले हम छः लिखेंगे और उसके बाद चालीस लिखेंगे। तो देखिए बच्चों, छः और चालीस को हम जब ऐड करेंगे तो बनेगा हमारा छियालीस। ठीक है बच्चों, हम गणित में लिखते हैं चालीस और छः इक्वल टू छियालीस। ठीक है, तो कैसे भी लिख दो, लेकिन संस्कृत में हमको इसकी संस्कृत पहले लिखनी पड़ेगी एक से और नौ तक की संख्याओं की। ठीक है बच्चों, एक से नौ तक की जो संख्या है उनकी संस्कृत हमको पहले लिखनी पड़ेगी, उसके बाद में दस, बीस, तीस, चालीस आदि की संस्कृत लिखनी पड़ेगी। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर भी दिया गया है कि जैसे छियालीस, छियालीस में छः की संस्कृत षट होती है और षट को हम पहले लिखेंगे। उसके बाद चालीस की संस्कृत चत्वारिंशत होती है तो चत्वारिंशत लिखेंगे और दोनों से मिलकर इसका शब्द बन जाएगा षट चत्वारिंशत।
इसी प्रकार अन्य शब्दों को भी बनाया जा सकता है। तो बच्चों देखिए, यहाँ पर धातव्य में दिया गया है, इसे हम समझते हैं कि संस्कृत में संख्या उल्टे क्रम में लिखना शुरू करते हैं। जब हम मैथ में लिखते हैं तो उसको सीधे क्रम में लिखते हैं, लेकिन संस्कृत में जो संख्या होती है उसे उल्टे क्रम में हम लिखते हैं। तो पहले देखिए इकाई के अंक इसमें दिया गया है अट्ठासी को लिखना है। अट्ठासी को लिखना है तो पहले इकाई का अंक इसमें क्या है? आठ। तो पहले इसमें आठ की संस्कृत अष्ट लिखेंगे और उसके बाद में अस्सी की संस्कृत अशीति लिखेंगे और इनसे मिलकर के एक शब्द बनेगा अष्टाशीति। अष्टाशीति, जिसका अर्थ होगा अठासी। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार हमको जैसे पिचहत्तर लिखना है तो पहले इकाई का अंक इसमें पाँच है तो पहले पाँच की संस्कृत लिखेंगे और उसके बाद में सत्तर की संस्कृत इसमें लिखेंगे। तो हमारा शब्द सामने आएगा पंच सप्तति। ठीक है बच्चों, यानी इसमें संस्कृत में उल्टे क्रम में हम इसको लिखते हैं। अब देखिए बच्चों, आपको ध्यान में रखना है ऊपर बताए अनुसार कि इकाई के अंक को पहले और दहाई के अंक को बाद में लिखना है। एग्जाम्पल दिया गया है यहाँ पर, अठासी का उल्टा क्रम होता है आठ और अस्सी, तो पहले आठ की संस्कृत फिर अस्सी की संस्कृत लिखनी है। वैसे ही पिचहत्तर, सड़सठ और इकतीस, इनमें भी हमको क्रम से इसी प्रकार से। तो बच्चों सबसे पहले हम इकाई के अंक की संख्या लिखेंगे और उसके बाद दहाई की संख्या लिखेंगे। ठीक है बच्चों, आप देखते हैं हम यहाँ संस्कृत में संख्यावाचक शब्द एक से और सौ तक शब्द किस प्रकार से बनेंगे उन्हें हम इस देखते हैं। तो सौ के सौ तक इस प्रकार से बनेंगे, जैसे एक एक की संस्कृत होती है एक है, एका एकम। देखिए बच्चों यहाँ भी अंतर है कि एक है जो शब्द है वह पुल्लिंग में होता है, एका स्त्रीलिंग में होता है, एकम नपुंसकलिंग में होता है। तीनों का अर्थ एक ही है। ठीक है बच्चों, बट इसके लिंग चेंज हो जाए हो जाते हैं। उसी प्रकार से संख्या दो, तीन और चार, इन सभी के रूप अलग अलग बनते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में। तो बच्चों आपको ध्यान रखना है, एक है द्वौ त्रयः चत्वारः, एक दो तीन चार, इनकी संस्कृत होती है। उसी प्रकार अब इसको हम यदि पुल्लिंग में प्रयोग करें तो एक है द्वौ त्रयः चत्वारः जुड़ेगा। जैसे एक लड़का तो एक है बालक है, दो लड़के तो द्वौ बालकौ, तीन लड़के त्रयः बालकाः, चार लड़के तो चत्वारः बालकाः। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से हमारा शब्द रूप बनेगा। वहीं पर देखते हैं हम स्त्रीलिंग में हम यदि सेंटेंस बनाए या शब्द बनाए तो वहां पर एक, एका, द्वे, तिस्र और चतस्र काम आएगा। देखिए बच्चों, एक बालिका, इसके लिए एका बालिका, एका शब्द एका शब्द है जो यूज में आएगा। दो बालिकाएं तो यहाँ पर द्वे बालिके, इस प्रकार से सेंटेंस बनेगा। तीन बालिकाएं तो तिस्र है बालिकाः, चार बालिकाएं तो चतस्र है बालिका बालिकाः, इस प्रकार से इनके सेंटेंस बनेंगे। इसके अलावा देखिए बच्चों, नपुंसकलिंग की बात करें तो एक फल, इसकी संस्कृत होगी एकम फलम। ठीक है बच्चों, यदि दो फल हैं या नपुंसकलिंग में दो कोई कोई भी चीज है, उनके लिए द्वे का प्रयोग करेंगे तो यहाँ बनेगा द्वे फले। तीन फल या चार फल तो इनके लिए त्रीणि फलानि या चत्वारि फलानि, इस प्रकार से शब्द रूप काम आएंगे। तो देखिए बच्चों, एक से चार तक जो शब्द हैं उनके रूप अलग अलग लिंगों में अलग अलग तरह से चलते हैं और इनका अलग अलग प्रयोग किया जाता है। लेकिन पांच से और सौ तक के जो जो शब्द हैं, संस्कृत की गिनती है, वो सभी तीनों लिंगों में एक समान होती हैं। कहने का मतलब जैसे पाँच लड़कियाँ तो भी पंच बालिकाएँ होगा, यदि पाँच लड़के तो भी पंच बालका होगा, यदि पाँच फल जोड़े तो पंच फलानी, तब भी इसी प्रकार से पंच का यूज़ में आएगा, ठीक है, पंच यूज़ आएगा। ओके बच्चों, इसी प्रकार अन्य संख्यावाची शब्दों को आप समझ सकते हैं हंड्रेड तक। देखिए, पंच, षट, सप्त, अष्ट या अष्टौ, नव, दश, एकादश, द्वादश, त्रयोदश, चतुर्दश, पंचदश, षोडश, सप्तदश, अष्टदश या अष्टादश, नवदश या एकोनविंशति और विंशति। ये अपनी बीस तक कंप्लीट हो गई है। इसके बाद देखिए एक विंशति यानी इक्कीस, द्वाविंशति, त्रयोविंशति, चतुर्विंशति, पंचविंशति, षड्विंशति, सप्तविंशति, अष्टाविंशति, नवविंशति या कह सकते हैं एकोन त्रिंशत। इस प्रकार से तीस तक की आपकी गिनती हो गई। आगे बच्चों देखिए, एक त्रिंशत, द्वात्रिंशत, त्रयस्त्रिंशत, चतुस्त्रिंशत, पंचत्रिंशत। इसके बाद देखिए बच्ची बच्चों, षटत्रिंशत, सप्तत्रिंशत, अष्टत्रिंशत, नवत्रिंशत या एकोन चत्वारिंशत। इसके बाद चत्वारिंशत, एक चत्वारिंशत, द्विचत्वारिंशत या द्वाचत्वारिंशत, त्रिचत्वारिंशत या त्रयश्चत्वारिंशत, चतुश्चत्वारिंशत, पंचचत्वारिंशत, षट्चत्वारिंशत, सप्तचत्वारिंशत, अष्टचत्वारिंशत। बच्चों इसी प्रकार से हमको हंड्रेड तक की काउंटिंग बनानी है। हंड्रेड की संस्कृत होती है शतम। ठीक है बच्चों, तो आप सीख गए होंगे किस प्रकार से हमको इनकी संस्कृत बनानी है।
अब आगे हम देखते हैं हिंदी अर्थ सहित संख्यावाची शब्द। देखिए बच्चों, पूर्व में संख्यावाची शब्दों के अर्थ उनके सामने अंकों में लिखा है। तो नीचे देखिए बच्चों, शतम यानी सौ होता है, सहस्त्र यानी हज़ार, अयुतम यानी दस हज़ार, लक्ष यानी लाख होता है, प्रयुतम या नियुतम यानी दस लाख होता है। इसी प्रकार से शंख महाशंख तक इसमें इसमें आपको संस्कृत बनानी सिखाई गई है। तो इन्हें आप लर्न करेंगे, याद रखेंगे, तभी आप संस्कृत में गिनती बना सकते हैं। ठीक है बच्चों, और यदि याद नहीं रहा तो आप जानते ही हैं। अब आगे हम बात करते हैं संख्यावाची शब्दों के रूपों की। तो देखिए बच्चों, एक जो शब्द है उसके रूप तीनों लिंगों में चलते हैं, लेकिन केवल एक वचन में ही चलते हैं। और इसके रूप सर्व शब्द एक वचन के समान तीनों लिंगों में बनते हैं। संख्यावाची शब्दों में संबोधन विभक्ति नहीं होती है। देखिए बच्चों, इस प्रकार से एक शब्द के रूप चलते हैं सर्व शब्द की तरह। एक शब्द के केवल एक वचन में ही रूप चलते हैं, द्विवचन और बहुवचन इनमें नहीं होता है। तो यहाँ पर आपको पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग का एक वचन सातों विभक्तियों में दिया गया है। ठीक है बच्चों, उसी प्रकार से द्वि शब्द जो है उसके रूप तीनों लिंगों में चलते हैं, लेकिन केवल द्विवचन में ही चलते हैं। इसके स्त्रीलिंग के एवं नपुंसकलिंग के सभी रूप एक जैसे ही चलते हैं, यानी सब में एक जैसा ही रूप होता है, चाहे स्त्रीलिंग हो या नपुंसकलिंग हो। पुल्लिंग में थोड़ा डिफरेंट होता है। देखिए बच्चों, इस प्रकार से दो शब्द के पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग के रूप यहाँ बनाए गए हैं, दिखाए गए हैं आपको। इसके बाद यहाँ त्रि शब्द दिया गया है। त्रि का मतलब तीन होता है, तो तीन से और जो अठारह तक की जो संख्याएँ होती हैं उनके रूप केवल बहुवचन में ही चलते हैं और त्रि शब्द के रूप तीनों लिंगों में भी होते हैं। पुल्लिंग में त्रय, स्त्रीलिंग में तिस्र और नपुंसकलिंग में त्रीणी, लेकिन ओनली बहुवचन में ही प्रयोग होगा इनका, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में नहीं होगा।
इसके बाद देखिए बच्चों, यहाँ चतुर शब्द दिया गया है, चतुर यानी चार होता है, इसके भी केवल बहुवचन में ही रूप चलते हैं, तीनों लिंगों में चलती हैं और सातों विभक्तियों में रूप चलते हैं, जो कि आपके सामने यहाँ लिखा गया है। अब इसके अलावा जो आगे सब शब्द बच गए हैं उनको हम अगली नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए आप इसे लर्न कर लें इन्हें और अपनी कॉपी में राइट कर लें। सभी शब्दों को आपको राइट करना अनिवार्य नहीं है, ओनली फॉर इसी प्रकार से जो मैंने आपको दिखाए हैं वैसे वैसे ही आपको राइट करने हैं या लर्न करने हैं डायरेक्ट। ठीक है बच्चों, तब तक के लिए have you nice day, thank you.